आज मैं आपको इस वीडियो में एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी बताऊंगा जो अपॉर्चुनिटी सदियों में आती हैं। उससे पहले मैं आपको कुछ इंडिया का डेटा दिखाऊंगा, उसको आप गौर से देखें कि हमारे इंडिया में ज़ीरो पॉइंट फोर परसेंट सिर्फ जैन कम्युनिटी के लोग रहते हैं, लेकिन आप उनकी University देखें कितनी सारी University उनकी हैं। सिख कम्युनिटी सिर्फ वन पॉइंट सेवन परसेंट है और आप उनकी University देखें कितनी है। और हम मुसलमान फिफ्टीन परसेंट हैं, लेकिन हमारे अंदर फोर्टी थ्री परसेंट इलिटरेसी है, हम फोर्टी थ्री परसेंट अनपढ़ हैं, उसमें से सिर्फ two point seven percent graduate हैं। जबकि हमारे कुरान में इकरा सबसे पहले आएगी, पढ़ो, और हम मुसलमान सबसे ज़्यादा जाहिल हैं। हम लोगों को एक बेहतरीन मौका मिला कि हम इस परसेंटेज को कम करें। इसके लिए मैं अल्लाह का बहुत शुक्रगुजार हूँ और उसके बाद Bihar government का मैं शुक्रिया अदा करूँगा कि उन्होंने Imam bukhari university के लिए परमिशन दे दी है। जिस तरीके से हमारे सर सैयद अहमद खान ने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का ख्वाब देखा, तरीके से जाकिर हुसैन खान ने जामिया मिलिया का ख्वाब देखा, उसी तरीके से हमारे शेख मुतीउर रहमान साहब, इन्होंने की बेहतरीन मेहनत है, इन्होंने कर दिखाया जो ऐसा काम जो सदियों में लोग कर रहे हैं। इन्होंने Imam bukhari university के लिए मेहनत की और उसको दिन रात कंसिस्टेंसी के साथ बहुत हार्डवर्क किया और उसको Bihar government के थ्रू पास कराया। Bihar government की परमिशन भी हमारे पास है। बस हमें अब क्या करना है, कंस्ट्रक्शन का काम करना है सिर्फ। वो कौन करेगा, हम और आपके ताउन से होगा। गवर्नमेंट रिक्वायरमेंट है कि आप एक लाख स्क्वायर फीट दो साल में पूरा करके दिखाएं। तो आप जान रहे हैं कि दो साल को ख़त्म होने में सिर्फ एक साल बचा है। एक स्क्वायर फीट बारह सौ रुपये खर्चा आ रहा है, बारह सौ रुपये स्क्वायर फीट पे खर्चा है। तो अगर किसी की इस्तिताअत हो वो बिल्डिंग में एक पूरी बिल्डिंग बनवा सके, चाहता है कि अपने वालिदैन अपने माँ बाप के लिए सदका जरिया बनाए, वक्फ करे, तो एक क्लासरूम बनवा दे उनके नाम का, या जिसकी इस्तिताअत एक स्क्वायर फीट का खर्चा उठा ले, लेकिन उसकी एक ईंट ज़रूर इस Imam bukhari university में लगनी चाहिए, क्योंकि ऐसी University की हमें और हमारे देश को ज़रूरत है। एक आलिम सौ आबिद पे बेहतर है, ये आपको पता होना चाहिए। तो करेंगे बारह सौ पर स्क्वायर फीट का खर्चा है, अगर कुछ नहीं कर सकते तो एक स्क्वायर फीट तो हम इसमें इंशाल्लाह देंगे ही। हम Ramzan में ज़कात निकालते हैं, सदका निकालते हैं, फितरा निकालते हैं। इस बार अपनी थोड़ी सी ज़कात का हिस्सा Imam bukhari university को ज़रूर दें। इंशाअल्लाह हमारी आने वाली नस्लें जो हैं इंशाअल्लाह यहाँ पढ़ करके नाम रोशन करेंगी, हमारे देश का भी नाम रोशन करेंगी, हमारे घर का भी नाम रोशन करेंगी। और जो हमारी तैंतालीस परसेंट जो इलिटरेसी है, ये परसेंटेज इंशाअल्लाह कम करेगा। तो हर हाल में हर हाल में इस Imam bukhari university के लिए ताउन करें। और अगर आप कुछ नहीं कर सकते हैं तो कम से कम इस वीडियो को शेयर करें। आपका ताउन ये भी है कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप कुछ नहीं, आपके पास बारह सौ रुपये नहीं है, सौ रुपये नहीं है, तो कम से कम आपके पास इस वीडियो को शेयर करने का टाइम तो है, तो मैं अपने इस वीडियो में Imam bukhari university का जो official H D F C का अकाउंट है मैं उसको लिंक कर दे रहा हूँ, उस पर आप ताउन कर सकते हैं, या जो ये नंबर आपको शो हो रहा है इस नंबर पे आप मिस कॉल दिए, आपको उधर से कॉल आएगी, आप पूरी इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हैं। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस Ramzan में ताउन करने की कोशिश करें हर हाल में, क्योंकि हमें पढ़ने की सख्त ज़रूरत है। हम आज परेशान इसलिए हैं क्योंकि हमारे पास इल्म की ताकत नहीं है, जबकि अल्लाह ताला ने कहा है कि पढ़ो, अल्लाह के नाम से पढ़ो। तो हर हाल में हमें दीन और दुनिया दोनों की तालीम हासिल करनी है। आज हम रोते हैं, परेशान होते हैं कि हिजाब के लिए रोका जा रहा है, तो क्यों रोका जा रहा है? क्योंकि आपके पास अपनी खुद की University नहीं है। दो साल के अंदर हमें एक लाख स्क्वायर फीट जो University का जो स्ट्रक्चर है हमें वो खड़ा करके गवर्नमेंट को दिखाना है। तो इस मौके को हम बिल्कुल ज़ाया नहीं होने दें। हम सिर्फ बातें करते हैं कि हम लोग बहुत जाहिल हैं और कैसे दूर करते हैं, सिर्फ बातें करने से नहीं मिलेगा। अगर हमें यह मौका दिया है अल्लाह ने और Bihar की गवर्नमेंट ने, तो हमें इस पे अहद करना है, इसको पूरा करना है। एक साल बचा है केवल, और एक लाख स्क्वायर फीट का जो हमारा ये टास्क है इसको हम हर हाल में कंप्लीट करेंगे। कुछ भी हो जाए आप ताउन करें, जो भी आपसे हो सके वो ताउन करें। ताउन नहीं कर सकते तो Imam bukhari university को वायरल करें और इसके और इसके बारे में लोगों को बताएं, अवेयर करें। इंशाल्लाह हमारे बच्चे भी यहाँ से तालीम याफ्ता होंगे, देश का भी नाम रोशन करें, आने वाली हमारे नस्लों का मुस्तकबिल भी एक बेहतर होगा।